हाय फ्रेंड, हम लेकर आए हैं बिल्कुल नया नाश्ता जिसको वहाँ बनाना बहुत ही इजी है, bina oven बिना आग के अपने घर पर एक पैन से बहुत ही टेस्टी Bhati बनाकर खा सकते हैं, जिसको खाने के लिए आप ठेले पर बार बार जाते हैं, इसको ठेले पर जाने की कोई ज़रूरत नहीं, अपने घर पर बना सकते हैं एक पैन से बहुत टेस्टी Bhati, जिसको बनाना बहुत ही इजी है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है, बिल्कुल बिना लागत अपने घर में रखी, बस कुछ ही चीज़, कुछ ही चीज़ों से अपने घर पर बना सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, इसको बनाना बहुत ही ईजी। यहाँ पर हमने उड़द की दाल ली है, जिसको हमें बहुत ज़्यादा नहीं भिगोना है, चार से पाँच घंटे ही भिगोना है, जिसे धोबा भी कहते हैं। ये ज़्यादा ओवरनाइट नहीं करना है, जिससे कि ये बेकार स्मेल इसमें आने लगती है। हमें चार से पाँच ही घंटे भिगोना। अब हमने यहाँ पर पैन लिया है, पैन में थोड़ा सा सरसों का तेल लिया है, उसी में थोड़ा सा जीरा डाला है, जीरा अच्छे से चटक चुका है, इसी में दो से तीन लहसुन की कलियाँ डाल देनी है, अच्छे से मसाले भून लेने हैं। इसे मसाले अच्छे से भुन जाते हैं तो इसमें बहुत ही मध्यम मध्यम खुशबू आती है, वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब मसाले अच्छे से पक चुके हैं, इसी में हमें दाल डाल देनी है। दाल इसी में पका लेंगे, इसको अच्छे से चलाते हुए हमें पकाना है। अब आप देख सकते हैं अच्छे से ये मिल चुकी है, सारे मसाले अच्छे से ऐड हो चुके हैं। इसी में हमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर लेना है अपने स्वाद अनुसार। धनिया पाउडर एक चम्मच लिया है छोटा वाला, इसको अच्छे से मिला लेना है। थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है जिससे कि इसमें कलर अच्छे से आ जाए। थोड़ा सा पानी डालना है, पानी हमें उतना ही लेना है जिससे कि यह दाल थोड़ी सी अच्छी पक जाए। यहाँ पे नमक हमने लिया है आधा चम्मच अपने स्वाद अनुसार, नमक चाहें तो अपने स्वाद अनुसार भी ले सकते हैं। अब इसको हम ढककर रख देंगे चार से पाँच मिनट के लिए। ऐसे बीच बीच में इसको चलाते रहना है। आप देख सकते हैं पानी बिल्कुल सूख चुका है, तो इसको गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे। अब हमारी दाल अच्छे से पकने लगी है। अब यहाँ पर हम अपनी आटा तैयार करेंगे। आटा हमें नॉर्मल आटा लेना है जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं। यहाँ पे दो से तीन बूंद ऑयल लिया है हमने, थोड़ा सा नमक लिया, नमक अपने स्वाद अनुसार भी ले सकते हैं क्योंकि दाल में पहले से नमक था। यहाँ पे थोड़ी सी हमने अजवाइन लिया, अजवाइन को क्रश करके इसी में ऐड कर देंगे। अजवाइन खाने से क्या होता है, बहुत ज़्यादा हमारे पेट को भी स्वस्थ करता है और खाने में भी टेस्टी लगती है ये अजवाइन। आप लोगों को अगर पसंद है तो लें, ना पसंद है तो कोई बात नहीं। आटा हमें नॉर्मल आटा ही लगाना है, ऐसे पंच मारकर अच्छे से गूँथ लेना है। आटा को हमें अच्छे से ही गूँथना है। अब हमारी दाल बिल्कुल तैयार हो चुकी है, बहुत अच्छी सी इसमें खुशबू आने लगी है। देख सकते हैं बहुत अच्छे से पक चुकी है। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि ज़्यादा बहुत ज़्यादा पक जाती है तो बिल्कुल खाने में टेस्टी नहीं लगती है। हमको तो खड़ी दाल अच्छी लगती है, इसीलिए हमने यहाँ पर खड़ी दाल रखी है। यहाँ पे हमने आधा प्याज कट किया था बारीक करके, इसी में ऐड कर देना है। प्याज डालने का क्या होता है, Bhati में प्याज नहीं डालते तो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। यहाँ पे दो हरी मिर्च हमने ली थी, उनको बारीक कट करके इसी में ऐड कर दिया है। थोड़ा सा धनिया हमारे पास था, उसी को हमने बारीक कट कर लिया है।
थोड़ा सा कुटा हुआ मसाला है हमारे पास, काली मिर्च, सौंफ, अजवाइन, जीरा, एक में हमने कूट कर एक चम्मच इसी में ऐड कर दिया था। यहाँ पर गरम मसाला थोड़ा सा लिया है, इसको डालने से क्या होता है, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। खड़े मसाले उसमें तो बिल्कुल भाटी में जान ही डाल देते हैं। अच्छे से अच्छे से इनको मिला लेना। अब आटा हमारा परफेक्ट तैयार हो चुका है, इसकी हमें लोइयाँ बना लेनी है। छोटी छोटी ना लोइयाँ बनानी है, बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी लोइयाँ नहीं बनानी है, जिससे क्या भाटी हम पेन पे बना रहे हैं, आरा या अवन पे नहीं बना रहे हैं, इसीलिए हमें छोटी छोटी लोइयाँ लेनी है। ऐसे छोटी छोटी लोइयाँ बना सकते हैं आप। अब लोइयाँ हमारी हो चुकी हैं तैयार। यहाँ पर हमने थोड़ा सा सूखा आटा लगा लिया था चकले पे, जिससे कि ये चपके ना। हल्के हल्के हाथों से इनको हमें बेल लेना है। बहुत ज़्यादा बड़ी लोई नहीं बेलनी है, मीडियम साइज़ की हमें पूड़ी बनानी है। ऐसे ही घुमा घुमा कर हमें अच्छे से बेल लेना है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार ये रेसिपी लगती है। अपने घर पर इसको ज़रूर बनाकर एक बार हमारी तरह से ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। भाटी तो सभी लोग बनाते हैं, खाते हैं, पर हमारे तरीके से एक बार अपने घर पर ज़रूर बनाकर इसको ट्राई कीजिएगा। इतनी इतनी बड़ी पूड़ियाँ बनानी है, बहुत ज़्यादा मोटी नहीं रखनी है, जिससे कि सेंके तो कच्ची ना रहें। पेन पे बनाएँगे तो धीमी आंच पर इसको बनाएँगे तो छोटी छोटी लोइयाँ बेलेंगे, पूड़ियाँ पतली ही बेलनी है। अपनी आवश्यकता अनुसार इसमें टिफिन भर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा पानी लगा देंगे क्योंकि ये बनाते समय फूटे ना, ऐसे थोड़ा सा इसकी किनारों पे पानी लगा देंगे और इसे हल्के हल्के हाथों से इनको दबाते हुए हमें बना लेना है। इसको जब दबा देंगे अच्छे से क्या होता है, बाजी दुबा फूट जाती हैं। अगर ऐसे चपका कर पानी लगाकर बनाएँगे तो बिल्कुल फूटेंगी नहीं, ये हमारी गारंटी है। बिल्कुल आपकी भाटी या कचौड़ी जो भी बनाएँगे बिल्कुल फूटेंगे नहीं, पानी ज़रूर लगा लेना है। अच्छे से आराम से इसको बनाकर ऐसे तैयार कर सकते हैं। बहुत अच्छे से ये बन जाती है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती है रेसिपी। ऐसे ही मैं सारी भाटी भर लेना है। इसमें भी हम पानी लगाएँगे, दोबारा से आप लोगों को दिखा देंगे। ऐसे इसमें पानी लगाएँगे तो पानी लगाने से क्या होगा, बिल्कुल फूटेगी नहीं। ऐसे चपकाते हुए इसको बना लेना है। भाटी अपने बाज़ार से भी ला सकते हैं, लाने में क्या बात है, अपने पैसे लगा कर तो हर चीज़ मिल जाती है, पर अपने घर के अपने हाथों से बनाने का कुछ मज़ा ही अलग होता है। इसको बनाकर खाएँ और दूसरों को खिलाएँ, तारीफ़ भी बटोरें और अपने हाथ का खाना कुछ ज़्यादा ही टेस्टी लगता है। यहाँ पर हमने पेन लिया है, पेन को अच्छे से गर्म कर लेना है, पानी को डालकर हम देख सकते हैं हमारा पेन कैसा गर्म है। पानी डालेंगे तो ज़्यादा से चनचनाहट की आवाज़ आती है, तभी हमें बाटी रखनी है। आराम से बाटी इस पर रख सकते हैं।
बहुत अच्छे से बन जाती हैं, बिल्कुल देर भी नहीं लगती है, बहुत आराम से बनती हैं और बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं खाने में। अब हम गैस की फ्लेम जो है बिल्कुल लो कर देंगे। लो करने के बाद इनको अब हम चला कर देखेंगे। अब आप देख सकते हैं इसका कलर कितना बेस्ट आया, बहुत ही अच्छा टेस्टी लग रहा है ये। हमें तो देखने अब बनाते हुए इसमें मुँह में पानी आने लगता है। जब Bhati हम घर पे बनाते हैं तो हमें बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है बनाने में और खाने में, दोनों में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। ऐसे दोबारा से हम ढक देंगे। हमें ढककर ही इनको बनाना है क्योंकि यहाँ पर हमने अवन या आरा का यूज नहीं किया है, आग बिल्कुल नहीं जलाई है, इसीलिए ऐसे ही हमें बनाने। अब साइडों से बना पकाने के लिए ऐसे हम खड़ी करके इनकी साइडें सेक सकते हैं। बहुत आराम से ये सिक जाती हैं। ऐसे ही खड़े करके दोनों साइडों से घुमा घुमा कर हम बना सकते हैं। इनकी साइडें बिल्कुल देखो सिक सिक चुकी हैं दोनों तरफ से, इधर उधर चारों तरफ से, समझो तो चारों तरफ से ये सिक चुकी हैं। इनकी साइडें भी सिक चुकी हैं, बिल्कुल कच्ची नहीं रही हैं। बहुत कुरकुरी और खस्तादार बनी है हमारी ये Bhati. जैसे अवन या आरा पे बनती हैं वैसे ही Bhati हमारी बनकर तैयार हो चुकी है, बहुत फूली फूली। अब हम यहाँ पर दबा दबा के आप लोगों को दिखाएंगे कितनी अच्छी फूल चुकी हैं ये। अब इनको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में निकालेंगे इनको। देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये पक चुकी हैं। हमने इसको प्याज, हरी मिर्च और खट्टी मीठी दोनों चटनियों के साथ इसको लिया। अब इनको हम तोड़कर दिखाएंगे। बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल अंदर से पक चुकी है, बहुत ही खाने में मज़ेदार लगती है। आइए हमारे साथ इसको चखकर बताइएगा कि हमारी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि हमारी वीडियो की जानकारी आप लोगों तक पहुंचती रहे। अगर हमारी रेसिपी आप लोगों को थोड़ी भी पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।